अब देखते हैं यहां पे कुछ अप्लिकेशनिक पर बात कर लेते हैं देखें यहां पे यह two ohm औ फ्री ohm का दो रेसिस्टर्स है बताइए किसमें यह parallel combination में है क्योंकि two ohm का यह वाला end 3 ohm के इस end से connected है, 2 ohm का दूसरा वाला end 3 ohm के दूसरे end से connected है, अब इसका कहा जाएगा कि इस system of resistors का यह जो combination of resistors है, उसका total resistance बताईए या equivalent resistance बताईए या effective resistance बताईए, तो हमने अभी क्या करक्खा है, कि 1 by r will be equal to 1 by r1 plus 1 by r2, r is called the effective resistance या total resistance या equivalent resistance कहेंगे, जो कि parallel combination of distance का रखा है, अब कीजिए, 1 by r will be equal to r1 की जगा 2 ohm प्लेस कीजिए, r2 की जगा पर 3 ohm प्लेस कीजिए, तो 1 by r will come out 1 by 2 plus 1 by 3, अब इसको आपको simplify करना है, इन दोनों का LCM लेंगे तो 6 आएगा, उपर आ जाएगा 3 plus 2, simplify करके 1 by r will come out 5 by 6, hence r will come out 6 by 5 ohm, बहुत असान है, तो इस तरही के से यहाँ पर इस निकल जाएगे, यही दो कॉंबिनिशन आप रेसिस्टर्स जो है, 2 ohm और 3 ohm का parallel में connected है तो, अब मैं एक और जल्दी वाला तरीका आपको बताता हूं, सौट कर तरीका बताता हूं, जिससे कि आप जल्दी वर्क आउट कर सकते हैं, देखिए, यदि दो रेसिस्टर्स पैरल कॉंबिनिशन में होता है, तो 1 by r equal to लिखेगा 1 by r1 plus 1 by r2, जब इसको lcm लेके solve किजेगा, जब इसको solve किजेगा, तो it will come out r1 plus r2 divided by r1 into r2, बता हूं, आर की value आगे एक तरह से, यह तो आगया 1 by r के equal, this will be equal to 1 by r, क्योंकि इन दोनों को solve करने के बाद आपके पास आया, r1 plus r2 by r1 into r2, that means it will be equal to 1 by r, तो r के value क्या आजाएगी, r1 into r2 divided by r1 plus r2, तो r के value simple सी बात कितनी हो गई, r1 की जगा पे 2 हम प्लेस कीजे, r2 की जगा पे 3 हम प्लेस कीजे, तो यहाँ पे 2 into 3, divide by 2 plus 3, which will come out 6 by 5, तो जल्दी से आप यहाँ पे, यदि यह formula की तरह याल रखते हैं, कि दो resistance, यदि parallel combination में होता है, r के value होती है, r1 into r2 divided by r1 plus r2, तो r will come out 6 by 5, तो इस तरह से आप जल्दी से work out कर सकते हैं, तो यह parallel combination of two resistors में, कैसे total resistance निकाला जाएगा, त तो हमने इसके पर बात करा है, इसी तरह से 3 हो, 4 हो, 5 हो, जितने भी हो resistance, तो आप ऐसे ही यहाँ पर work out कर सकते हैं, right? अब हम लोग एक और problem देखते हैं, parallel combination of resistors के ओपर, देखें यहाँ पर, 1 ohm, 2 ohm और 3 ohm, यह तीन resistance आपसे parallel combination में हैं, इसका हमें total resistance या equivalent resistance या effective resistance पता करना है, तो कैसे करेंगे? फिर वही formula जो हमने derive कर रहा है parallel combination में, तीन resistance के लिए, 1 by r will be equal to 1 by r1 plus 1 by r2 plus 1 by r3, यह लिख दीजेगा आप सबसे पहले, r कालाता है, यहाँ पर total resistance इस system का, या कहें equivalent resistance, या कहें effective resistance, r1 की जगा पर 1 ohm प्लेस कीजेगा, r2 की जगा पर 2 ohm प्लेस कीजेगा, r3 की जगा पर 3 ohm प्लेस कीजेगा, तो 1 by r आगे आपका 1 by 1 plus 1 by 2 plus 1 by 3, अब 1, 2, 3 का calcium लिजेगा, जो कि 6 आएगा, फिर आप जैसे calculate करते हैं, आपको पता ही होगा, तो हम लोग जब इसको calculate करेंगे, तो it will come out, 6 plus 3 plus 2 divided by 6, उपर add कर दिया, तो 6 plus 3 will be 9 plus 2, 11, तो 11 by 6, 1 by r की equalा है, तो r will be equal to how much, 6 by 11 ohm, बहुत असान है, बस calculate करना है आपको, इसको simplify खुद करें आप, अना कि मै 6, 7, 8 में ऐसे mass करी जाती है, तो इसको simplify करके, जब यह करेंगे, तो 1 by r आजाएगा, आपको पास 11 by 6, तो r कितना आएगा, 6 by 11 ohm आएगा, एक तो यह तरीका है, जिससे आप करेंगे, दूसरा तरीका यह है, कि जब आप इस पूरे result को simplify करेंगे, और r की value निकालेंगे, त तो r का result आता है, this r will come out, r1 into r2 into r3, तीनों resistance का product divided by r1 into r2 plus r2 into r3 plus r1 into r3, जब उस result को simplify करेंगे, तो यह आपका आएगा, अब r1 की जगा पे 1 ohm प्लेस केज़े, r2 की जगा पे 2 ohm ले लिजे, r3 की जगा पे 3 ohm ले लिजे, तो कितना हो जाएगा, 1 into 2 into 3 divided by r1 की जगा पे 1 oh r2 की जगा पे 2 ohm, तो 1 into 2, plus r2 की जगा पे 2 ohm, r3 की जगा पे 3 ohm, तो 2 into 3, plus r1 की जगा पे 1 ohm, r3 की जगा पे 3 ohm, तो 1 into 3, 1 into 2 into 3 will come out, 6, 1 into 2 will be 2 plus 6 plus 3, that will come out 2 plus 6 plus 3, it will come out 11, तो यह total value कितनी हागे, 6 by 11 ohm? तो जब R1, R2, R3 के वे लिए इस formula के अंदर जो यहां से आप calculate कर सकते हैं, derive कर सकते हैं, जब place कर दीजेगा, तो उसके बाद calculate कीजेगा, तो it will come out 6 by 11, तो यह आप यूज कर सकते हैं, directly, आपको यदि जल्दी से work out करना है, तो आप directly यूज कर सकते हैं, तो यह हो गया आपका parallel combination of presisters, तो इस तरीके समय है, parallel combination of presisters के उपर apply किया है,